मार्गशीर्ष की पूर्णिमा पर भगवान दत्तात्रेय का प्राकट्य हुआ था। भगवान दत्तात्रेय कौन हैं और भगवान दत्तात्रेय की महिमा क्या है, यह समझना भी आपके लिए जरूरी है। भगवान दत्तात्रेय अत्रि ऋषि और अनुसूया माता के पुत्र माने जाते हैं। अत्रि ऋषि और अनुसूया मां के पुत्र माने जाते हैं। वरदान के फलस्वरूप, एक बड़ी घटना के फलस्वरूप, एक विशेष अवतार के फलस्वरूप इनका प्राकट्य हुआ था। दत्तात्रेय भगवान जो हैं, इनको त्रिशक्तियों का संयुक्त रूप मानते हैं। मानते हैं कि ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों इनके अंदर पाए जाते हैं। तीन मस्तक हैं इनके और छह भुजाएं हैं इनकी। इनके आदि में ब्रह्मा हैं, मध्य में विष्णु हैं और अंत में भगवान शिव का निवास माना जाता है। इसलिए तीनों देवता कंबाइंड रूप से इनके अंदर निवास करते हैं। मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को इनका प्राकट्य प्रदोष काल में हुआ था, यानी सूर्यास्त के आसपास वाले समय में भगवान दत्तात्रेय प्रकट हुए थे। और इनकी पूजा उपासना भी कल के दिन प्रदोष काल में करनी चाहिए, यानी सूर्यास्त के 45 मिनट पहले और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद वाले समय में भगवान दत्तात्रेय की पूजा करनी चाहिए। इनकी पूजा उपासना शीघ्र फलदायी होती है, इनकी पूजा उपासना जल्दी लाभकारी होती है। और भगवान दत्तात्रेय को बहुत महान गुरु माना जाता है। दत्त संप्रदाय इनके नाम से चलता है, ऐसा कहते हैं। और भगवान दत्तात्रेय को गुरुओं का गुरु मानते हैं। एक बार किसी राजा ने पूछा भगवान दत्तात्रेय से कि आपके गुरु कौन हैं? तो भगवान दत्तात्रेय ने कहा, ये पंच महाभूत जो पांच तत्व हैं, जो आत्मा है, वही मेरा गुरु है, लेकिन इसके अलावा 24 लोगों से मैंने ज्ञान प्राप्त किया है। यहां तक कि शहद की मक्खी से, भृंगी कीट से 24 गुरु भगवान दत्तात्रेय के माने जाते हैं। और गुरु रूप में इनकी पूजा सर्वश्रेष्ठ होती है। तो जो लोग भी भगवान दत्तात्रेय के उपासक हैं, भक्त हैं, वो कल के दिन प्रदोष काल में इनकी पूजा जरूर करें। इनकी पूजा सद्य फलदायी है, इनकी पूजा बहुत जल्दी फलदायी होती है और इनकी पूजा करने से त्रिशक्तियों का यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश का आशीर्वाद प्राप्त होता है।